नमस्कार, बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम jyotish Ek Nayi Dristi में और हमारे साथ मौजूद हैं हमारे ज्योतिषाचार्य के एस लुथरा जी। गुरुजी प्रणाम करते हैं आपको।
नमस्कार
गुरुजी, सबसे पहले 24 फरवरी दिन शुक्रवार राशिफल और पंचांग के बारे में जानते हैं।
जी। आज 24 फरवरी 2023 दिन शुक्रवार है। फाल्गुन मास चल रही है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष है। शुक्ल पक्ष की आज पंचमी तिथि है। आज का नक्षत्र है अश्विनी नक्षत्र। चंद्रमा आज मेष राशि में है, सूर्य आज कुंभ राशि में है। आज का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बज के चौवन मिनट से बारह बज के चालीस मिनट तक। और आज का चौघड़िया है, लाभ का चौघड़िया है सुबह सात बज के छप्पन मिनट से नौ बज के तेईस मिनट तक। अमृत का चौघड़िया है नौ बज के तेईस मिनट से दस बज के पचास मिनट तक। शुभ का चौघड़िया है बारह बज के सत्रह मिनट से एक बज के चौवालीस मिनट तक। तो ये आज के चौघड़िया और अभिजीत मुहूर्त थे। अब प्रारंभ करेंगे आज के राशिफल की। आज का राशिफल प्रारंभ करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के जो जातक हैं आज मानसिक रूप से काफ़ी काफ़ी असहज महसूस करेंगे। उनको डिसीजन लेने में काफ़ी दिक्कतें आएंगी और ये दिक्कत आपको कहीं ना कहीं गलत कदम उठवा सकती है। तो आज के रूप में विशेष आपको ध्यान रखना है कि कोई भी कार्य करें तो जहाँ तक संभव हो सके किसी से सलाह लेके करें, ताकि आप किसी किसी गलत डिसीजन में ना पहुँच जाएं और कोई गलत कार्य ना कर बैठें। यदि आप इस चीज़ की सावधानी रखते हैं तो आज का दिन आपका ठीक ठाक जाएगा, बढ़िया जाएगा। लाभ की अच्छी स्थिति बनी हुई है, लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन डिसीजन आपको सही रखना होगा, इसको विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। आज के दिन में आपको चाहिए हनुमान चालीसा का पाठ करें और रात में हो सके तो चंद्रमा को अर्घ जरूर दें। एक लोटे में पानी लेके थोड़ा दूध डाल दें और उसको चंद्रमा को अर्घ यदि आप देते हैं तो मानसिक रूप से आपकी स्थिति काफ़ी अच्छी रहेगी। अब बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की। वृषभ राशि के जातक लाभ की बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है। सिर्फ अपने गुस्से में आपको कंट्रोल करना है। यदि आप गुस्से पर कंट्रोल करते हैं तो आज आपके लाभ आपके पास चल के आएंगे, ऐसा आपकी कुंडली लग रही है। लेकिन आज के दिन में थोड़ा आपको सावधानी एक चीज़ की रखनी है कि आपको मानसिक अवसाद हो सकते हैं, यानी कि डिप्रेशन की थोड़ी स्थिति बन सकती है। तो किसी से वाद विवाद करने से बचें और अपने गुस्से पर कंट्रोल रखें ताकि ये चीज़ें आपके साथ घटित ना हो। आज के दिन आपको चाहिए कि अपने नहाने वाले पानी में थोड़ा चावल डाल करके स्नान करते हैं। नहाने के पानी में यदि दो चार दाने चावल डाल के उससे स्नान करते हैं तो आपकी दिन बहुत ही अच्छे जाने वाले हैं। साथ में आपको इसका पूरा पूरा लाभ भी मिलेगा। अब बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। मिथुन राशि के जातक थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। हॉस्पिटल के अस्पताल के चक्कर आज दिख रहे हैं आपके आपकी कुंडली के हिसाब से, तो थोड़ा इन चीज़ों में सावधान रहें। हो सके तो आज आपके घर में जो कोई बुजुर्ग व्यक्ति हैं तो उनका विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि किसी बुजुर्ग को कोई ना कोई परेशानी आ सकती है जिसके कारण आपको दिक्कतें आने की संभावना दिखती है।
तो आज के दिन में आपको चाहिए कि गाय को हरी सब्जियां अवश्य खिलाएं। यदि आप ऐसा करते हैं तो बुध आपका अच्छा हो जाएगा और आज आपका दिन अच्छा बीत जाएगा। अब बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की। कर्क राशि के जातकों का कर्म स्थान बहुत ही अच्छा बना हुआ है। आज जो भी काम करेंगे उसमें पूरी पूरी सफलता मिलने के योग दिखते हैं। जो भी आप कार्य कर रहे थे उसमें आपको प्रगति मिलने की पूरी पूरी संभावना है। तो आज के दिन में आपको चाहिए कि आप अपने कर्म क्षेत्र को ज़्यादा ध्यान दें और वहाँ पे ज़्यादा मेहनत करने का प्रयास करें तो आपका दिन बहुत ही शुभ होने वाला है। आज के दिन में आपको चाहिए कि किसी भैरव जी के मंदिर में जाके एक लीटर दूध का दान अवश्य करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए और भी अति उत्तम रहने वाला है। अब बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि के जातक, आपका दिन बढ़िया बना हुआ है। आज के दिन आप एक अलग तेज महसूस करेंगे अपने अंदर में और ये तेज महसूस होने के कारण आप अंदर से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहेंगे और आपको बहुत ही अच्छा फीलिंग होगा। तो आज के दिन आपका हर दृष्टिकोण से मिला जुला करके ठीक है। थोड़ी सी आपको आज के दिन एक छोटे से उपाय करने चाहिए कि सूर्य भगवान के एक दो मंत्रों का जाप अवश्य कर लें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका दिन और भी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के जातकों का आज कहीं ना कहीं लव अफेयर होने की संभावना दिखती है। जब पुराना कोई लव अफेयर चल रहे थे तो उसमें और भी आगे बढ़ने के योग दिखते हैं। तो आज के दिन आपको तैयार रहना चाहिए और अपने दिन को अच्छा करने के लिए आज के दिन में आपको गाय को हरे पालक की सब्ज़ी खिलाएं या हरा कोई भी सब्ज़ी खिला सकते हैं। ऐसा यदि आप करते हैं तो आपका दिन और भी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के जातक थोड़ा सा इमोशनल होने से बचें, क्योंकि इमोशनल यदि आप हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं आप मानसिक अवसाद में जा सकते हैं। तो इस कारण से आपको थोड़ा इमोशनल होने से बचना है। बाकी का दिनचर्या आपका सही जाने वाला है। आपको आज के दिन में कहीं ना कहीं विवाह नहीं बन रहे थे, विवाह के योग नहीं बन रहे थे, तो वो भी कहीं ना कहीं बनने की संभावना दिखती है। थोड़ा सा प्रयास आप करेंगे तो आपके विवाह के रास्ते भी खुल जाएंगे। आज के दिन में आपको आवारा कुत्तों को कुछ ना कुछ अवश्य खिलाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका दिन और भी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों की। वृश्चिक राशि के जातक, आपका दिनचर्या अच्छा बना हुआ है। आज के दिन अच्छा लाभ होने की संभावना है। आज के दिन में आपको चाहिए कि कहीं ना कहीं गाय को पानी पिलाएं। यदि गाय को आप पानी पिलाते हैं तो ये दिन आपका और भी शुभ हो जाएगा। आपका दिन हर दृष्टिकोण से ठीक ठाक बना हुआ है, आपको इस चीज़ का लाभ उठाना चाहिए। अब बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि के जातकों का समय बढ़िया बना हुआ है। आज के दिन में आपको लाभ के विशेष अवसर दिखते हैं। जो आपका घर है, मकान है, गाड़ी है, इन सब चीज़ों के सुख अच्छे दिख रहे हैं। आज के दिन आपके कहीं बाहर जाने के योग दिखते हैं। आज के दिन आप व्यापारिक दृष्टिकोण से कहीं बाहर जाते हैं तो आपका बाहर जाना सफल रहेगा। आज के दिन में आपको चाहिए कि कहीं ना कहीं आप पीपल की सेवा करें या हो सके तो अपने गुरु मंत्र का जाप करें। अब बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के जातकों का समय बढ़िया चल रहा है। कर्म क्षेत्र में प्रगति मिलने के योग दिखते हैं। मेहनत आज आपको थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी। यदि आप ज़्यादा मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। तो आज के दिन में आपको चाहिए कि हनुमान जी के मंदिर में जा कर के एक सूखा नारियल अवश्य चढ़ाएँ। यदि यदि आप ऐसा करते हैं तो यह दिन आपका और भी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के जो जातक हैं, आज का दिन आपका बढ़िया बना हुआ है। आज के दिन अहंकार की भावना आप, आपकी प्रबल हो सकती है, तो थोड़ा इस चीज़ को, इस चीज़ का त्याग करें। बाकी का दिन आपका बढ़िया बना हुआ है। शश योग बने हुए हैं आपके कुंडली के अंदर में, तो इसका भरपूर आपको लाभ उठाना चाहिए और थोड़ा आलस्य कम करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका दिन और भी शुभ हो जाएगा। आज के दिन एक लोहे की वस्तु अवश्य दान करें तो आपका दिन और भी शुभ होने वाला है। अब बात करेंगे अंतिम राशि मीन राशि की। मीन राशि के जो जातक हैं उनका समय बहुत ही अच्छा बना हुआ है। उनकी कुंडली में जो पुराने विवाद, जितने विवाद चल रहे थे, उन सभी विवादों को निपटने की आज पूरी पूरी संभावना है। तो आज प्रयास करें कि पुराने सभी विवादों को निपटाएं और नया विवाद कोई पैदा ना हो, इसका विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन में आपको झूठ बोलने से बचना चाहिए। जितना कम हो सके झूठ बोलें तो आपके लिए और भी शुभ होगा। आज के दिन में आपको गुरु मंत्र का जाप करना चाहिए और हो सके तो हल्दी किसी न किसी मंदिर में अवश्य दान करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए ये दिन और भी शुभ हो जाएगा।
गुरुजी, शुक्र किन कारणों से खराब होता है?
देखिए, शुक्र खराब होता है, इसके बहुत कारण बहुत सारे हैं। जैसे कुछ पूर्वजों के कारण होते हैं। मान लीजिए कि आपके किसी पूर्वज ने आपके घर में किसी गर्भवती स्त्री को बहुत ज़्यादा सताया हो, उससे बहुत ज़्यादा काम करवाया हो जो उसके सामर्थ्य से बाहर हो, साथ में उनसे कुछ ना कुछ अभद्र व्यवहार किया हो, मारपीट की हो या उसके बच्चे को ख़राब कर दिया हो, तो गर्भवती स्त्री को परेशान करने से यदि आप करते हैं तो आपके बाद की पीढ़ी भुगतेगी और आपके पूर्वज यदि करके गए हैं तो आपका शुक्र खराब होगा, ऐसा शास्त्रों में माना गया है। साथ में यदि पत्नी के साथ आप संबंध मधुर नहीं रखते हैं, पत्नी पे बात बात पे हाथ उठाते हैं, मारते हैं या किसी न किसी रूप में उनको ताना देते हैं, उलाहना देते हैं, जो कि गलतियाँ उसकी नहीं रहने पर भी उसको आप परेशान करते हैं, तो ऐसी स्थिति में घर का शुक्र खराब होता है, आपका शुक्र भी खराब होता है। तो ये मेन रीज़न है शुक्र के खराब होने के।
गुरुजी, शुक्र को अब ठीक कैसे किया जा सकता है? जातक जो है वो शुक्र को कैसे ठीक करें?
जी, शुक्र को ठीक करने के बहुत सारे उपाय हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। शुक्र को ठीक करने के लिए सबसे पहले गाय की सेवा करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है और अब तो साइंस भी इस चीज़ को मान रहा है कि गाय को, गाय की जितनी आप सेवा करेंगे, उसके जितने नज़दीक में आप जितना समय बिताएंगे, उतनी आपके शुक्र से संबंधित नेगेटिव एनर्जी कम होती है। साथ में आपको चाहिए कि शुक्रवार के दिन एक ही दिन में सौ से अधिक गायों को हरा चारा खिला दें। यदि आप ऐसा करते हैं तो बुध और शुक्र धीरे धीरे दोनों ही आपके ठीक होने लगते हैं और शुक्र का शुभ प्रभाव मिलना शुरू हो जाता है। साथ में यदि शुक्र बहुत ज़्यादा ही ख़राब है और आपको ऐश्वर्यशाली जीवन जीने में दिक्कत आ रही है, पत्नी के साथ संबंध अच्छे नहीं रहते हैं, सब कुछ रहते हुए भी आप किसी न किसी प्रकार से चीज़ों का अभाव महसूस करते हैं, यानी कि आपके घर में सारी सुख सुविधाएं हैं लेकिन आपको ऐसी स्थिति बन जाती है कि आप बाहर जाके कहीं काम करते हैं और उन चीज़ों का लाभ नहीं ले पाते हैं। घर में गाड़ी है, घर है, अच्छा ऐश्वर्यशाली जीवन है, लेकिन उसका भरपूर लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। घर के बाहर रह के सारा दिन मेहनत करते हैं, शाम में आके थोड़ा मोड़ा उसका सुख मिल पाता है। यदि ऐसी स्थितियाँ बन रही हैं तो समझ जाइए शुक्र आपका ख़राब है। और शुक्र यदि ख़राब है तो उसके लिए आपको रोज़ परफ्यूम का इस्तेमाल करना चाहिए, प्रतिदिन शेविंग करनी चाहिए, डीओ का इस्तेमाल करें, जितना हो सके पत्नी के साथ संबंध को अच्छे रखें, या साफ़ सुथरे चादर पर सोएं, किसी भी प्रकार का कोई चादर में सिलवट वगैरह ना हो, बिल्कुल साफ़ सुथरे इस्त्री किए हुए कपड़े धारण करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो शुक्र आपका धीरे धीरे खुद ब खुद ही ठीक होने लगता है।
गुरुजी, शुक्र ग्रह को ठीक करने के लिए कौन कौन सा दान देना चाहिए?
जी, शुक्र को अच्छा करने के लिए, बलवान करने के लिए दान करने का भी बहुत सारा चीज़, बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। जैसे सफ़ेद ज्वार, चरी, इन सब चीज़ों का यदि आप दान करते हैं, यदि अपने वज़न के बराबर, यानी जितना आपका वज़न है उसके बराबर, यानी इसको तुला दान कहा जाता है, यदि आप शुक्रवार के दिन में सफ़ेद ज्वार का तुला दान करते हैं तो ये दान शुक्र को ठीक करने के लिए अति उत्तम माना जाता है। लेकिन ये विशेष रूप से कुंडली दिखा के ही करनी चाहिए, क्योंकि शुक्र यदि पहले से अच्छा है और इसका ज़्यादा मात्रा में आप दान कर देते हैं तो शुक्र खराब भी होना शुरू हो जाता है, क्योंकि आपके ऑरा से वो दूर जाना शुरू हो जाएगा, वो उसकी अच्छाई हो या बुराई हो। यदि शुक्र आपकी कुंडली में अच्छा हो, अच्छा होगा तो आपके अच्छे शुक्र का ऑरा जो है आपसे दूर जाने लगेगा। तो इसको विशेष रूप से ध्यान दे के ही किसी भी प्रकार का कोई भी दान करना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो ग्रह अच्छा है उसका आपने दान कर दिया और उसकी खराबियाँ आपको मिलनी शुरू हो गई। तो इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए।
गुरुजी, शुक्रवार के दिन कौन से भगवान की पूजा करनी चाहिए?
जी, शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित है।
शुक्र की अधिष्ठित देवी माता महालक्ष्मी है। तो आज के दिन में, शुक्रवार के दिन में यदि माता लक्ष्मी के किसी न किसी प्रकार से पूजा करते हैं, यदि वैभव लक्ष्मी का उपवास करते हैं, लक्ष्मी माता की पूजा करते हैं, तो शुक्र धीरे धीरे ठीक होने लगता है। अब इसमें बहुत सारे छोटे छोटे उपाय भी हैं, जैसे माँ लक्ष्मी की मूर्ति में मीठे पानी यानी मिश्रे के पानी से यदि आप अभिषेक करते हैं, यानी लक्ष्मी माता की मूर्ति पर चढ़ाते हैं, तो इससे भी शुक्र आपका काफ़ी हद तक ठीक होने लगता है और धन की आवक बढ़ने लगती है। ये भी शुक्र के लिए बहुत ही अच्छा उपाय माना जाता है।
गुरुजी, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए किस मंत्र का उपयोग किया जाना चाहिए?
देखिए, जैसा मैंने बताया कि लक्ष्मी माता की मूर्ति में आप मीठे जल से अभिषेक करते हैं और इस अभिषेक करने के क्रम में एक छोटे, एक दो छोटे छोटे मंत्र हैं। इन मंत्रों को यदि आप बोलते हैं तो ये मंत्र भी बहुत प्रभावशाली होते हैं और मंत्र चिकित्सा के द्वारा इसका बहुत ही अच्छा फल देखने को मिलता है। ये मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। ये तो एक मंत्र हो गया। और दूसरा मंत्र है ओम नमो ह्रीम श्रीम धन धान्य करी महाविद्ये अवतर अवतर मम गृहे धन धान्यम कुरु कुरु स्वाहा। ये भी मंत्र आप ले सकते हैं। इसमें जो भी मंत्र आपको अच्छा लगे उस मंत्र के द्वारा माता लक्ष्मी का अभिषेक करते हैं तो माता लक्ष्मी की विशेष कृपा मिलने लगती है और वो व्यक्ति धीरे धीरे धन के अभाव से दूर होने लगता है।
तो हमारे खास कार्यक्रम jyotish Ek Nayi Dristi में फिलहाल इतना ही। आशा करते हैं कि आप गुरुजी के बताए हुए मार्गों का पालन अवश्य करेंगे। तो फिलहाल मुझे और गुरुजी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
नमस्कार।